उपेंद्र कुशवाहा के एक बयान के बाद एक बार फिर से जदयू और भाजपा में भारी भिड़ंत हो गई है। उपेंद्र कुशवाहा ने 2024 और 25 तक इस गठबंधन को बताया है और कहा है कि आने वाले दिनों में देखा जाएगा परिस्थिति के अनुसार। अब जिसके बाद Bihar के कई मंत्रियों ने इस पर प्रतिक्रिया दी है। वहीं अगर बात करें तो भारतीय जनता पार्टी पार्टी की तरफ से नवल किशोर यादव ने उपेंद्र कुशवाहा पर हमला बोला है और कहा है कि उपेंद्र कुशवाहा से हमारा गठबंधन नहीं है, गठबंधन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से है और उपेंद्र कुशवाहा जब इस गठबंधन में नहीं थे तब ये गठबंधन हुआ था। तो गठबंधन की शर्तें और गठबंधन कैसे की जाती है ये उपेंद्र कुशवाहा को कैसे पता है। लेकिन इसी बीच खबर आई कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दिल्ली नहीं जा रहे हैं, तो उसके पीछे का क्या कारण हो सकता है? मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दिल्ली क्यों नहीं जा रहे हैं? सीएम नीतीश उन फैसलों का विरोध क्यों कर रहे हैं जो फैसला भारतीय जनता पार्टी कर रही है? लेकिन आज सुबह ही खबर निकलकर सामने आई कि नीतीश ने अमित शाह और जेपी नड्डा से मिलने से जो मुलाकात नहीं होने की बात हुई और उस समारोह में नहीं जाने की बात हुई, इसके पीछे के कई कयास लगाए गए। कयास तो ये भी लगाए गए कि भाजपा पर दबाव की सियासत कर रहे हैं नीतीश कुमार, लेकिन अभी वैसा कोई फैसला और मतभेद भी नहीं है जिससे कि दबाव बनाया जा सके। लेकिन अब जो खबर निकलकर सामने आ रही है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कोरोना पॉजिटिव हो चुके हैं और उनकी तबीयत दो तीन दिनों से लगातार खराब है। हो सकता है नीतीश कुमार तबीयत खराब की वजह से वहां का प्लान कैंसिल कर चुके हों, लेकिन सियासी पंडित इसमें कई तरह के अनुमान भी लगा रहे हैं। हालांकि उपेंद्र कुशवाहा का कहना है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के पास कई काम होते हैं और वो उन्हीं कामों में फंसे होंगे। लेकिन अगर दूसरी तरफ बात करें तो जगदानंद सिंह ने नीतीश का समर्थन किया है और कहा है कि सीएम नीतीश के पास काम होगा तो उसमें जाना इतना भी जरूरी नहीं है और ये कोई बाध्यता नहीं है। अब जैसे ही ये बयान चल पड़ी उसके बाद खबर निकलकर सामने आई कि सीएम नीतीश बीमार हैं। सब कुछ स्पष्ट होता हुआ नजर आ रहा है कि अमित शाह और जेपी नड्डा से जो मुलाकात प्रस्तावित था वो क्यों नहीं हो पा रहा है। लेकिन अब इसमें भी सियासत ढूंढने की और सियासत करने की कोशिश जदयू नेता कर रहे हैं और खासतौर पे उपेंद्र कुशवाहा। हालांकि उपेंद्र कुशवाहा के बयानों पर भारतीय जनता पार्टी ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है। देखना ही होगा कि जिस प्रकार से उपेंद्र कुशवाहा के हर बयानों पर तीखी प्रतिक्रिया भाजपा की तरफ से आती है, तो क्या उपेंद्र कुशवाहा को भारतीय जनता पार्टी के नेता जदयू का सदस्य नहीं मानते हैं, या नीतीश कुमार ने जो जिम्मेदारी उपेंद्र कुशवाहा को दी है, भारतीय जनता पार्टी के नेता उस जिम्मेदारी को वहन करने को लेकर उपेंद्र कुशवाहा को काबिल नहीं समझते हैं। हालांकि उपेंद्र कुशवाहा के बयानों को नोटिस नहीं लेने तक की बात भी होती है और बाद में फिर कुशवाहा के बयान को नोटिस लिए जाने की बात भी सामने आती है। देखना ही होगा सीएम नीतीश के नहीं जाने के पीछे का जो कारण बताया गया है, लेकिन जदयू की तरफ से इस पर कई अलग-अलग प्रतिक्रियाएं निकलकर सामने आ रही है।
चलिए।
ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।